पानी से घोल के बनने वाला ये नाश्ता बड़े हो या बच्चे सभी को बहुत पसंद आने वाला है और सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में इसे बना के तैयार कर सकते हैं। बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, झटपट बन के तैयार होता है ये नाश्ता, कोई भी इसे बना सकता है। तो आइए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। So hey everyone, welcome back to my channel. तो सबसे पहले इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे हम चावल का आटा लेंगे। तो ये चावल का आटा किसी भी किराने स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। तो लगभग एक कप चावल का आटा लिया है मैंने। मेजरमेंट के लिए कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए। थोड़े से इसमें कटे हुए करी पत्ता डाल देंगे। हरी मिर्ची यहाँ पे आप आपके तीखे के हिसाब से डालिए। मैंने दो हरी मिर्ची को कट करके लिया है बारीकी से। प्याज को मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ कट करके, बहुत ही बारीकी से कट किया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कटोरी लगभग गाजर लिया है, जिसे मैंने ग्रेट करके लिया है। आप इसे भी चॉप करके ले सकते हैं, लेकिन बिल्कुल बारीकी से आपको चॉप करना होगा। और सब्जियाँ यहाँ पे आपके मनपसंद के हिसाब से कोई भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। अगर आप प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं या फिर नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसमें थोड़े से कटे हुए हरी धनिया के पत्ते डाल देंगे। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं, ये भी ऑप्शनल है, इसे आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद नमक डाल देंगे। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से डालिए, जितना आप नमक खाना पसंद करते हैं। उसके बाद एक कप पानी लेंगे। कप वही इस्तेमाल करेंगे जिससे हमने चावल के आटे का माप किया था। एक कप मैंने डाला है, इसमें दो कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो पहले एक कप पानी डाल के थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद दूसरा कप पानी जो लेंगे उसमें से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका अच्छे से मिक्स करते हुए घोल बना लेंगे। तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है आप देख सकते हैं बिल्कुल पानी जैसी है, इतना ही रखना है हमें, इसे बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना है। आप एक बार इसे अच्छे तरीके से चला लीजिए। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है। बैटर आपने देखा कितनी जल्दी बन के तैयार हो गया। मुश्किल से यहाँ पे दो से तीन मिनट मुझे लगे हुए हैं। अगर सब्जियाँ कट करके आप रखते हैं तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। अब इस बैटर को हम ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए। उसके बाद हम यहाँ पे गैस पे कढ़ाई रख लेंगे। इसमें लगभग एक कटोरी के करीब सफ़ेद तिल डाल देंगे। कटोरी बहुत छोटी है, आप स्पून से चम्मच से यानी कि नाप के देखेंगे तो दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे सफ़ेद वाला तिल लिया है। तो इस तिल को ना अच्छे से रोस्ट कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे, जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो तिल को हमने अच्छे से भून लिया है, ये देखिए ब्राउन हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब हमें लेने हैं यहाँ पे मिक्सी का जार और तिल जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तो तिल को हम जार में ट्रांसफर कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ भुने हुए मूंगफली के दाने, जिनके छिलके मैंने निकाल लिए हैं। डेसिकेटेड नारियल है थोड़ा सा, और यहाँ पे हरी मिर्ची आप तीखे के हिसाब से लीजिए। एक लहसुन की कली डाल देंगे छील के कट करके, और धनिया के डंठल और पत्ते दोनों ही मैंने यूज किए हैं। चटनी में डंठल जो होते हैं धनिया के, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इन सबको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमारी एक बहुत ही टेस्टी सी चटनी बनके तैयार हो गई है। तो चलिए इसे हम ट्रांसफर कर लेते हैं एक बर्तन में और इसके लिए हम एक तड़का तैयार करते हैं। तो तड़के के लिए सबसे पहले गैस पे हम पैन रख देंगे तड़के वाला, थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे।
एक चम्मच जीरा डालेंगे, बहुत ही छोटा चम्मच है। और उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे राई एक चम्मच। जब जीरा और राई अच्छे से तड़क जाए तो उसमें थोड़ा सा हींग डाल दीजिएगा। हींग डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो ज़रूर डालिए चटनी में। तीन से चार छोटी वाली लाल मिर्ची डाल देंगे तड़के वाली। अब इसमें कटे हुए करी पत्ता डाल देंगे, आप ऐसे भी करी पत्ता डाल सकते हैं खड़ा। इन सबको अच्छे से पकाने के बाद अब हम अपनी चटनी में तड़का लगा लेंगे। तो ये चटनी को आप किसी भी नाश्ते के साथ सर्व कर सकते हैं, इडली, डोसा या फिर कोई भी चीज़ आप बनाते हैं, पराठे वगैरह, उसके साथ भी इस चटनी को सर्व कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार इस चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप पकौड़ी वगैरह के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चटनी तो हमारी हो गई है तैयार। अब चलिए इस चटपटी और टेस्टी चटनी के साथ खाने के लिए हम अपने नाश्ते को भी तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हमने जो बैटर बना के तैयार किया था उसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो चावल का आटा होता है ना नीचे बैठ जाता है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे थिक लगे तो आप थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। गैस पे हम तवा रख लेंगे। तवा आप यहाँ पे नॉन स्टिक का ही लीजिएगा। तवा जैसे गर्म हो जाएगा थोड़ा ऑयल ग्रीस कर लेंगे। अब इसके ऊपर हमने जो बैटर को तैयार किया था उसे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। तो ये जो चावल के आटे का नाश्ता है ना, बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी बनके तैयार होता है। आप इसे डोसा भी बोल सकते हैं। तो बैटर को थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से पूरा फैला लेंगे। पतला आप रखना चाहें बहुत ज़्यादा तो पतला भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा मोटा रखा हुआ है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है। अब यहाँ पे हम इसे छोड़ देंगे दो से तीन मिनट के लिए, अच्छे से ये पक जाएगा। उसके बाद हम इसे पलटेंगे। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चे बहुत ही खुशी-खुशी खाएंगे। और अगर रोज़-रोज़ एक ही नाश्ता बच्चे खा के बोर हो गए हैं तो आप इसे बना के उन्हें दे सकते हैं। तो आपके घर में बच्चे यही डिमांड करेंगे, आप मुझे पूरे हफ्ते यही नाश्ता दीजिए, क्योंकि खाने में एक तो हेल्दी होता है, ऊपर से ये जो नाश्ता है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। और इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं होती है। बेसिक सामानों से आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। जो आपके घर में है अवेलेबल उससे ही आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे पलट लेते हैं हम। पलटने में थोड़ा सावधानी रखिएगा, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी मत कीजिएगा, वरना ये जो है डोसा टूट भी सकता है, क्योंकि चावल का है सिर्फ। इसके लिए यहाँ पे आपको बहुत ही आराम से पलटना होगा। किनारों से आप अच्छे से स्क्रैप कर लीजिए, उसके बाद आप इसे पलट दीजिए, अच्छे से निकल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस इसी तरीके से स्क्रैप करते हुए हम डोसे को पलट लेंगे। आप अगर पतला बनाते हैं तो आपको पलटने की ज़रूरत नहीं होगी, दूसरी तरफ सेकने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, एक ही तरफ आप सेक लीजिए, अच्छे से हो जाता है। लेकिन मैंने इसे थोड़ा मोटा बनाया है, इसके लिए पलट के भी थोड़ा सा सेक लूँगी। तो बस ये हमारा क्रिस्पी सा चावल का जो नाश्ता है बनके तैयार हो गया है। चलिए इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसी तरीके से हम अपना दूसरा भी बना के करेंगे तैयार। तो मैं आपको एक बार दोबारा भी दिखा दूंगी। तो सबसे पहले इसे हम निकाल लेते हैं किसी भी प्लेट में या किसी भी बर्तन में आप इसे निकाल लीजिए। तो देखने में आप देख ही सकते हैं बहुत ज़्यादा क्रिस्पी दिख रहा है, खाने में तो बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी। अब इसी तरीके से हम अपने दूसरे डोसे को भी बना लेंगे। बैटर को थोड़ा-थोड़ा करके तवे पे डालेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है हमें। एकदम से अगर आप डाल देंगे तो आप फैला नहीं पाएंगे और एक ही जगह पे रह जाएगा, इसके लिए थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है। अब इस तरीके से जैसे ही हो जाए फिर से आप पलट लीजिए। तो मैंने आपको बताया ही है, अगर आप पतला बना रहे हैं बिल्कुल तो पलटने की कोई ज़रूरत नहीं है। मोटा बना रहे हैं तो आप इस तरीके से पलट के दूसरी तरफ भी सेक लीजिए। तो ये हमारा दूसरा डोसा भी बनके तैयार हो चुका है। अब चलिए इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी के बचे हुए बैटर को भी इसी तरीके से बना के हम सारे डोसे तैयार कर लेंगे। तो मैंने इस तरीके से इसे फोल्ड किया है और आपको फिर से मैं दिखा रही हूँ देखने में कितना टेस्टी और बहुत ज़्यादा healthy है ये। एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि अक्सर बच्चे हों या फिर बड़े हों, घर में सभी लोग एक ही तरह का नाश्ता कर कर के बोर हो जाते हैं। और अगर आप किसी भी दिन सब्जी, रोटी, दाल चावल बनाने का मन ना करे तो आप इस तरीके से भी इसे लंच में बना सकते हैं। कभी घर पे अचानक से मेहमान आ जाते हैं और आपको समझ में नहीं आता है कि उनके लिए झटपट नाश्ते में क्या बनाऊं, तो भी आप इसे बना के दे सकते हैं। खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ। इसे खा के मेहमान भी आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने वाले हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और आज की रेसिपी में से कोई भी पार्ट आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरीके की और भी टेस्टी रेसिपी के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में।